साथियों आप सभी के स्प्रेटफाम पर सागत हैं इस वीडियो में हम लोग जो है आगामी यूपी पीशस दोयाचोबिस तथा आरो एरो दोहजार देस की प्रारमिक परिच्छा को ध्यान में रखते हुए तथा बीपियसी की जो प्रारमिक परिच्छा होने उसको ध्यान मे आखड़ें हैं जिनसे आपके प्रश्ण बनते हैं उन आखड़ू को हम लोग जो है इस वीडियो में कवर करेंगे जैसे कि सहतूत उत्पादर में कौन सा राजी नंबर एक पर है या टॉप के थ्री राज कौन से हैं या आपके टसर रेशम उत्पादर कौन से राजी हैं तो इस तरह के जो प्रश्ण पूछे जाते हैं उन प्रश्णों के लिए ये वीडियो आपके लिए काफी महात्पून साबित होगा और इस तरह के प्रश्ण आप देखेंगे लगातार परिच्वा में पूछे जाते हैं तो इसके लिए हम लोग घटना जगर के आर्थकी भारतियों 2024 इसकी मदद ले रहे हैं इसमें जो आकड़े देगे हैं उसी को यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो चलिए प्राराम करते हैं सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा बैक्राउंड की बात कर लेते हैं केंद्रिय रेशम बोर्ड संसत के एक अधिनियम द्वारा 1948 में स्थापना कब हुई थी इसको भी याद रखेगा उनने सो अने सो अनतालिस में और सामवितिक तब होता जब किसी अधिनियम के मात्यम से किसी का गठिन किया जाता है तो ये आपका सामवितिक निकाय है और इसकी स्थापना कब हुई ही इसको भी याद रखेगा 1948 में इसकी स्थापना देश में सेरी कल्चर था रेशम उत्पादन, रेशम, कीट पालन और रेशम उद्योग के विकास हिट की गई है यह वस्तर मंत्राले भारत सरकार के प्रसाशनिक नियांतर में कारी करता है भारत जो है वो चीन के बाद विश्व में कच्चा रेशम का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है नमबर एक पर चाइना है दूसरे पर भारत है भारत में उत्पादित लगबग 70% जो वाणिजिक रेशम है वो सहतूत अथत मलबरी से आता है ठीक है रेशम के कई प्रकार होते हैं जैसे भारत में चार प्रकार के रेशम मिलते हैं आपके सहतूत रेशम है तसर है इरी है और मुगा ठीक है भारत ही ऐसा देश है जहां पे सभी प्रकार के रेशम का उत्पादिन किया जाता है तो 70% वानिजिक रेशम जो है वो सहतूत या मलवरी से आता है और आम तोर पर रेशम या जो कच्चा रेशम कहते हैं वो सहतूत रेशम को ही संदरवित करता है गैर सहतूत रेशम में आपके टसर है, तसर है, इरी है और मुगा आते हैं अब इनके संबन में जो आंकड़े हैं महात्मों उनको देख लेते हैं सबसे पहले हम लोग सहतूत के बारे में बात करते हैं तो सीर से सहतूत रेशम उत्पादक जो राज्ये हैं उन राज्यों की बात करें तो जो टॉप के राज्ये हैं यहाँ पे पांच राज्यों की बात करनाटक में कुल 11,291 मिट्रिक टन सहतूत रेशम का उत्पादन होता है और वहीं दूसरे नमबर पर आंदरप्रदेश ते 8,832 मिट्रिक टन का इसके बाद का आप देखे तो पहले दूसरे से काफी ज़्यादा डिफरेंस है तीसरे वाले में अब कुल सहतूत रेशम उत्पादन में विभिन राज्यों की हिस्सेदारी परसंटवाइज देखें परसंटेज में देखें तो करनाटक के सिपसेधिक हिस्सेदारी है तो करनाटक जो है जो टोटल सहतूत रेशम का उत्पादन होता है उसका अकेले 43.7% सहतूत रेशम का उ और अन्य राजी मिलकर के 4.6% का उत्पादन करते हैं अब बात कर लेते हैं तसर रेशम उत्पादक राजी के बारे में तो जो 5 तसर रेशम उत्पादक राजी है उनके बारे में बात करे diplom declarator तो जहारखन जो है इसमें आपका नमबर 1 पर है तो ध्यान रखिएगा तसर रेशम के उत्पादक में नमबर एक पर कौन है? जारखंड है तूसरे पर चतिस गड़ है, तीसरे पर उडिशा है और चौथे पर बिहार और पांचवे पर उत्तर प्रदेश है तो तसर रेशम उत्पादक राज्जों के बारे में बात करें तो जारखन नंबर एक पे, छतिस गड दूसरे पे, उड़िशा तीसरे पे है बिहार आपका चौत अचते पे है और उत्तर पदेश पांच वे पे है प्रतसत के दृष्च कौन से, तो जारखन, अकेले 71.7%, जो टसर रेशम है, उसका उत्पादन करता है, मत्तब भारत में, टसर का उत्पादन करता है, दूसरी नमबर पे आपका 36 गड़ध, जिसका परसेंटेज कितना है, 14.8, 14.8 है, तो आप देखें पहले और दूसरे नमबर के जो प्रसत्ता में अंतर हो काफी जादा है तो अकेले जारखन जो है आधे से अधिक तसर रेशम का उत्पादन करता है तीसरे नमबर पे है उडिशा, साथ पर से चौते पे है बिहार, 2.8% ठीक है, वहीं अब तसर रेशम के बाद हम लोग इरी रेशम उत्पादक राज्यों की बात कर लें तो जो टॉप के 5 राज्य हैं, तो इसमें देखें नमबर एक पर आपका इरी रेशम उत्पादक में अश्रम योम बोडा लेंड है दूसरे पे मेघाले है, तीसरे पे मडिपूर है, चौते पे नागा लेंड है और पांचवे पे अनुआचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश है तो इस प्रदार से कह सकते हैं कि इरी रेशम उत्पादक जो राज्य हैं, टॉप के 5 राज्य वो आपके नौर्थिष्ट हैं, ठीक है? जो पुर्वोत्तर राज्य हैं, वो आपके इरी रेशम उत्पादक में अग्रणी हैं और ध्यान रखेगा कि इरी रेशम उत्पादक में उत्तरप्रदेश पांचवें पर हैं तो यहाँ पर हमने पहले भात कि तसर उत्तरप्रदेश पांचवें पर हैं तो आप याद रखेगा कि जो उत्तरप्रदेश है वो तसर रेशम उत्पादन और इरी रेशम उत्पादन दोनों में ही जो है आपका पांचमे नंबर पर है ठिक अब कुल इरी रेशम उत्पादन में विभिन राज्यों के जो हिस्सेदारी है प्रत्सत वार उसको देख लेते हैं तो असम यूम बोडा लेंड ये अकेले जो है 74.2 प्रत्सत इरी रेशम का उत्पादन करता है दूसरे नंबर पर मेघाला है पंदर असम यूम बोडा लेंड और मेघाले में तीसरे पर आपका मणिपूर आता है 4.4 परसंट चौथे पर नागा लेंड आता है 4.2 परसंट और पांचमे पर अउनाचल प्रतेश और उत्तर प्रतेश है अब हम लोग मुगा रेशम उत्पादन की बात कर लेते हैं तो मुगा रेशम उत्पादन में नंबर एक पर आपका असम और बोडा लेंड है दूसरे पर मेघाला है तीसरे पर अउनाचल प्रतेश और मिजोरम है और चौथे पर आपका मणिपूर है तो टौप के जो चार इरी रेशम है और मुगा रेशम इन दोनों प्रकार के रेशम के उत्पादन में जो पुर्वत्तर के राजी है वो अग्रणी है तो किसके उत्पादन में अग्रणी है तो इरी और मुगा रेशम के उत्पादन में पुर्वत्तर राजी जो है नौर्थ इस्ट के जो राज वो अग्रणी है तो मुगा रेशम उत्पादन में नमबर एक पर असम और बोडा लेंड है असम और बोडा लेंड आपका इरी रेशम उत्पादन में भी नमबर एक पर था दूसरे पर मेघाला है मेघाले भी जो है इरी रेशम उत्पादन में नमबर दूसरे पर था तीसरे अब हम लोग बात कर लेते हैं परसंट वाइज प्रसत वार तो असम और बोडा लेंड का जो कुल प्रसत है 82.7 प्रसत अकेले ये आपका मुगा रेशम का उत्पादन करता है असम और बोडा लेंड दूसर नमबर मेगाल है 15.3 प्रसत और अन्य जो है वो कुल मिला करके 2 प्र मांच राज्य हैं उनकी बात कर लेते हैं करनाटक देखिए आपका सहतूत उत्पादन में अग्रणी हैं ये दोनों प्रकार के कह सकते हैं रेशम को मिला करके ये 11,191 में उत्पादन करता है अन्दरप्रदेश 8,834 मिट्री करन का असम और बोडा लेंड 5,700 मिट्री करन का तमिलनाट 2,370 मिट्री करन का और पश्री मंगाल 1632 मिट्री करन का तो इस प्रकार से कुल रेशम चाहे वो मतलब सहतूत और गयर सहतूत दोनों को मिला करके बात करें तो करनाटक नंबर एक पर है आन्दरप्रदेश दूसरे नंबर पर है असम और बोडा लेंड तीसरे पर है चौथे पर तमिलनाट और पांच ये पर पश्री मंगाल है ठीक है यदि 75 देखें परसंटेज में यदि आप देखें यहाँ पर तो करनाटक कुल रेश आता है आपका पशिम मंगाल 4.7 और आपका फिर आएगा छटे पे मेगाल है 3 परसंट और आपका फिर आएगा साथवे पे जारखन 3 परसंट और जो अन्य राज हैं मिल करके 8.3 परसंट का उत्पादन करते हैं तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने जो रेशम उत्पादन है चार प्रकार के रेशम का उत्पादन होता है भारत में शहदूत रेशम तसर रेशम इरी रेशम और मुगा रेशम इनके उत्पादन के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर बात की तो इस वीडियो में बस कितना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तो तक्रिए बहुत बहुत धन्यवाद